Uttarkashi के सिलक्यारा गाँव में 41 मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकालने का जो ऑपरेशन है वो अब अपने बारहवें दिन में है। यहाँ पर आज एक अलग तरीके की चहल पहल देखने को मिल रही है। कई सारे पुलिस के और प्रशासन के और तमाम एजेंसीज के आला अधिकारी यहाँ पर मौके पर मौजूद हैं और यहाँ पर जो सरकार की तरफ से हमें बताया जा रहा है बार बार वो ये है कि वो एक पाइपलाइन बिछाकर मजदूरों तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे ही वो पाइपलाइन बिछ जाएगी फिर उनको मजदूरों को एक्सट्रैक्ट करने का, बाहर निकालने का जो पूरा आ, काम है वो शुरू होगा।
कल रात में जो ऑगर मशीन काम करना हमने रोक दिया था क्योंकि सामने गर्डर आ गया था, सरिया आ गया था, उसको काट के रात में क्लियर कर दिया गया था। After checking everything auger machine का काम दोबारा शुरू हो गया है। एक और पाइप इंसर्ट हो गई है, सेकेंड पाइप की वेल्डिंग चल रही है, तो जो उसका नॉर्मल प्रोसेस है ऑगर मशीन का वो हंड्रेड परसेंट शुरू हो गया है।
सब कितने मीटर का फासला है आप लोगों के बीच में और मजदूरों के बीच में?
मैं 12 से 20 मीटर का सोचता हूँ क्योंकि उधर शेप कैसी है, जो मलबा है उसकी, उसको डिपेंड करते हुए तो हम तीन पाइप और डालना चाहेंगे ताकि पाइप एक्सटेंड हो जाए उस एरिया में, ताकि हम आराम से उनको निकालने में सक्षम हो जाएं।
सर, जितना वक्त लगता आ रहा है उसके अंदाजन अब और कितना वक्त लग सकता है अगर कोई बाधा नहीं आती है और कोई रोड़ा नहीं आता है ड्रिलिंग में और पाइप लेइंग में?
अगर हर चीज़ बिल्कुल एज होप चले तो हम शायद आज रात तक इसको पूरा कर पाएंगे, लेकिन इसमें मैं फिर से एक राइडर हमेशा लगाना चाहता हूं कि हमारी तैयारी होनी चाहिए कि हम जो भी बाधा आएगी उससे निपटने के लिए तैयार रहेंगे और ज़रूर इनको बाहर निकालेंगे।
जी सर, एक आखिरी सवाल ये है कि मतलब काफ़ी दिनों से लोग अंदर हैं, आप लोगों ने बात की उनसे, इनके हौसले कैसे थे, क्योंकि अब ये अंतिम कगार पर इस तरीके का ऑपरेशन पहुंचा है, तो जो मजदूर अंदर फंसे वो क्या कह रहे थे आप लोगों से, किस तरीके की बात हुई उनसे?
मुख्यमंत्री साहब यहाँ पधारे हुए हैं, उन्होंने बात की है और जो मैंने बातचीत सुनी उनकी, उनके हौसले बुलंद हैं। उनको भी ये लगता है कि जल्दी उनको हम रेस्क्यू कर पाएंगे, तो पहले से ज़्यादा होपफुल हैं, ज़्यादा करेजियस हैं।
हमने सर कुछ स्ट्रेचर्स आते हुए देखे जिसमें व्हील्स लगे हुए थे, वो क्या मोडस ऑपरेंडाई है बाहर निकालने का, उसको थोड़ा समझा सकते हैं आप?
स्ट्रेचेस में यहाँ एनडीआरएफ ने कुछ इम्प्रोवाइज़ करके व्हील्स लगाए हैं ताकि जब एनडीआरएफ के रेस्क्यूज जाएंगे अंदर तो उनको हम क्रॉल करवा के बाहर ना निकालें, एक एक करके स्ट्रेचर पे लिटा के उनको सिक्योर करके व्हील्स के थ्रू क्विकली व्हील आउट कर देंगे, तो हमारा जो रेस्क्यू का टाइम है बहुत कम हो जाएगा और वो सुरक्षित बिना एफर्ट के बाहर निकल पाएंगे।
ये थे डीजी एनडीआरएफ अतुल करवाल, जो बता रहे थे कि एक नया तरीका अपनाया जा रहा है मजदूरों को बाहर निकालने के लिए, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं कि जो थके हारे मजदूर इतने दिन से अंदर टनल के मौजूद हैं वो उनको क्रॉल करके यानी घुटनों के बल बाहर आना पड़े और उनको व्हील वाले स्ट्रेचर से बाहर लाने की कोशिश की जाएगी। और उन्हें उम्मीद है, वो ऑप्टिमिस्टिक हैं कि ये जो ऑपरेशन है ये जल्द ख़त्म होगा। संदीप यादव के साथ अनंत जनाने।